नमस्कार, CapitalTV में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। एक बार फिर से मोदी सरकार, इस बार 400 पार। BJP के दो दिनों के राष्ट्रीय अधिवेशन में पीएम मोदी ने जैसे ही हुंकार भरी, पूरा का पूरा विपक्ष बेदम नजर आया और BJP खेमे में एक नई ऊर्जा पीएम मोदी ने भरी। कार्यकर्ताओं को संबोधित करने के साथ ही BJP के अधिवेशन में कई अहम फैसलों पर मुहर भी लगी गई है, जिससे विपक्षी पार्टियों की टेंशन में इजाफा हो गया है। तो कुछ है BJP के राष्ट्रीय अधिवेशन में, चलिए आपको बताते हैं। दिल्ली में भाजपा के राष्ट्रीय अधिवेशन में राष्ट्रीय अध्यक्ष की नियुक्ति को लेकर प्रस्ताव पास हुआ है। इसके मुताबिक पद खाली होने पर पार्लियामेंट्री बोर्ड अध्यक्ष की नियुक्ति कर सकेगा। इस प्रस्ताव के पास होने के साथ BJP अध्यक्ष JP Nadda का कार्यकाल जून 2024 तक बढ़ाने पर मुहर भी लग गई है। JP Nadda जून 2019 में पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष बने थे। इसके बाद 20 जनवरी 2020 को पूर्णकालिक अध्यक्ष बनाए गए। BJP के इतिहास में आज तक चुनाव की नौबत नहीं आई है। इसी को BJP आंतरिक लोकतंत्र का नाम देती है, यानी किसी एक नाम पर आम सहमति बन जाती है। इसे बहुमत का फैसला भी कहा जाता है। राजनाथ सिंह जब पार्टी अध्यक्ष थे तब माना जा रहा था कि नितिन गडकरी को दूसरी बार अध्यक्ष पद मिलने वाला है। इसके लिए BJP ने अपने संविधान में संशोधन भी किया था। उस समय यशवंत सिन्हा भी अध्यक्ष पद का नामांकन भरने वाले, लेकिन उन्हें मना लिया गया था और चुनाव की नौबत नहीं आई थी। भाजपा में अध्यक्ष पद के चुनाव की प्रक्रिया क्या है? भारतीय जनता पार्टी में अध्यक्ष पद के चुनाव के लिए पार्टी के संविधान में स्पष्ट निर्देश है। पार्टी के संविधान की धारा 19 के तहत राष्ट्रीय अध्यक्ष के चुनाव की व्यवस्था की गई है। धारा 19 के मुताबिक पार्टी के अध्यक्ष का चुनाव एक निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाएगा। इसमें राष्ट्रीय परिषद और प्रदेश परिषदों के सदस्य होंगे। पार्टी के संविधान में कहा गया है कि ये चुनाव राष्ट्रीय कार्यकारिणी द्वारा निर्धारित नियमों के मुताबिक किया जाएगा। अध्यक्ष चुने जाने के लिए ये जरूरी है कि व्यक्ति कम से कम 15 साल तक पार्टी का प्राथमिक सदस्य रहा हो। धारा 19 के पेज में यही लिखा गया है कि निर्वाचक मंडल में से कुल 20 सदस्य राष्ट्रीय अध्यक्ष पद के चुनाव की योग्यता रखने वाले व्यक्ति के नाम का प्रस्ताव रखेंगे। ये संयुक्त प्रस्ताव कम से कम 5 ऐसे प्रदेशों से भी आना जरूरी है जहां राष्ट्र परिषद के चुनाव संपन्न हो चुके हों।
इसके अलावा इस तरह के चुनाव के लिए नामांकन पत्र पर उम्मीदवार की स्वीकृति भी जरूरी है। भाजपा के संविधान के मुताबिक कम से कम 50% यानी आधे राज्यों में संगठन चुनाव के बाद ही राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव किया जा सकता है। इस लिहाज से देश के 29 राज्यों में से 15 राज्यों में संगठन के चुनाव के बाद ही भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव होता है। क्या है राष्ट्रीय परिषद? इसमें पार्टी के संसद सदस्यों में से 10% सदस्य चुने जाते हैं, जिनकी संख्या 10 से कम ना हो। अगर संसद सदस्यों की कुल संख्या 10 से कम हो तो सभी चुने जाएंगे। परिषद में पार्टी के सभी भूतपूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष, प्रदेशों के अध्यक्ष, लोकसभा, राज्यसभा में पार्टी के नेता, सभी प्रदेशों की विधानसभाओं और विधान परिषदों में पार्टी नेता सदस्य होंगे। इसके अलावा राष्ट्रीय अध्यक्ष की ओर से अधिक से अधिक 40 सदस्य नामांकित किए जा सकते हैं। राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सभी सदस्य भी इसमें शामिल होते हैं। विभिन्न मोर्चों और प्रकोष्ठों के अध्यक्ष और संयोजक भी सदस्य होते हैं। सभी को 100 रुपए का सदस्य शुल्क देना पड़ता है। कोई एक चेहरा कितने टर्म तक अध्यक्ष रह सकता है? भाजपा की आधिकारिक वेबसाइट के मुताबिक पार्टी के संविधान की धारा 21 के मुताबिक कोई भी सदस्य तीन-तीन साल के लगातार दो कार्यकाल तक ही सदस्य रह सकता है। प्रत्येक कार्यकारिणी, प्रदेश समिति और उसके पदाधिकारियों और सदस्यों के लिए भी 3 साल की अवधि तय की गई है। पार्टी के संविधान के मुताबिक BJP का सदस्य बनने के लिए मुख्य शर्त यह भी है कि व्यक्ति 18 साल या उससे अधिक उम्र का होना चाहिए, साथ ही उसका किसी अन्य दल से जुड़ाव नहीं हो। दिल्ली के भारत मंडपम में भाजपा का 2 दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन 18 फरवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संबोधन के साथ खत्म हो गया। मोदी ने कहा कि कांग्रेस देश को बांटने में लगी है। उन्होंने सेना पर सवाल उठाया और राफेल की राह में भी रोड़े अटकाए। प्रधानमंत्री जैन संत विद्यासागर जी महाराज की बात करते हुए भावुक हो गए थे। उन्होंने कहा कि Shivaji Maharaj ने Chhatrapati बनने के बाद आराम नहीं किया, बल्कि अपना अभियान जारी रखा। इसीलिए इसी तरह वो भी सुख वैभव के लिए जीने वाले व्यक्ति नहीं है। उन्होंने कहा कि वो भाजपा सरकार का लगातार तीसरा कार्यकाल सत्ता भोग के लिए नहीं मांग रहे। उन्होंने कहा कि अगर वो अपने घर की केवल चिंता करते हैं तो करोड़ों लोगों को घर नहीं मिल पाता है। उन्होंने गरीबों, महिलाओं और युवाओं के सपने को अपना संकल्प करार देते हुए कहा कि इसके लिए हम सेवा भाव से दिन रात एक कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि 10 साल में हमने जो प्राप्त किया वो पड़ाव मात्र है और मंजिल तक पहुंचने का विश्वास है। हमें हर भारतीय के जीवन को बदलने के लिए बहुत कुछ हासिल करने के लिए बहुत से निर्णय अभी बाकी हैं। पीएम मोदी ने अपने संबोधन में जैन मुनि विद्यासागर जी महाराज के श्रद्धापूर्वक और आदरपूर्वक नमन करते हुए श्रद्धांजलि अर्पित की। उन्होंने कहा कि हमने हर व्यवस्था को पुरानी सोच से बाहर निकाला, जिन्हें किसी ने नहीं पूछा, उन्हें हमने न सिर्फ पूछा बल्कि पूजा है। उन्होंने बताया कि सबसे पिछड़ी जनजातियों को किसी ने नहीं पूछा, हमने उनके लिए योजना बनाई। उन्होंने कारीगरों के लिए बनी विश्वकर्मा योजना और रेहड़ी पटरी वालों के लिए बने स्वनिधि योजना का भी जिक्र किया। भ्रूण हत्या की समस्या के खिलाफ सामाजिक चेतना और कड़े कानून का सहारा लेने का जिक्र करते हुए कहा कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का सार्थक परिणाम निकला।
साथियों, मैंने देशवासियों को लाल किले से कहा था और आपको तो कई बार कह चुका हूं। मैंने देशवासियों को कहा था कि अगर आप 10 घंटे का काम करेंगे तो मोदी 11 घंटे काम करेगा, अगर आप 12 घंटे काम करेंगे तो मैं 13 घंटे काम करूंगा, अगर आप 14 घंटा काम करेंगे तो मैं 15 घंटे काम करूंगा। मेरे साथियों, देश भर के मेरे कार्यकर्ताओं, देश भर के मेरे देश को उज्जवल भविष्य के लिए आशा लगाकर बैठे हुए लोगों से मैं कहना चाहूंगा, आने वाले 100 दिनों तक BJP के हर कार्यकर्ता को अपने लिए नए लक्ष्य बनाने होंगे, उन्हें प्राप्त करना होगा। बीते वर्षों में भाजपा सरकार की योजनाओं का लाभ करोड़ों लाभार्थियों को मिला है। हमें हर लाभार्थी तक पहुंचना है।
इतना ही नहीं, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda ने कार्यकर्ताओं और को संबोधित किया। नड्डा ने अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अभिनंदन करते हुए श्री राम मंदिर निर्माण पर प्रस्ताव पेश किया। वहीं अमित शाह ने कांग्रेस और इंडी गठबंधन के खिलाफ प्रस्ताव किया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने BJP देश की आशा और विपक्ष की हताशा नाम से प्रस्ताव पेश किया। उन्होंने कहा कि पांडवों और कौरवों की तरह चुनाव से पहले दो खेमे हैं। एक तरफ मोदी जी के नेतृत्व में एनडीए का गठबंधन है तो दूसरी तरफ कांग्रेस के नेतृत्व में सारी परिवारवादी पार्टियों का घमंडिया गठबंधन है। ये घमंडिया गठबंधन भ्रष्टाचार, परिवारवाद और तुष्टिकरण की राजनीति का पोषक है। अमित शाह ने कहा कि कांग्रेस ने तुष्टिकरण की राजनीति के कारण राम मंदिर का न्योता ठुकराया। एक कहावत है, बड़े मियां तो बड़े मियां, छोटे मियां सुभान अल्लाह। आम आदमी पार्टी आबकारी घोटाला, मोहल्ला क्लिनिक घोटाला और कोर्ट से भागता है। छत्तीसगढ़ में महादेव घोटाला हुआ, लालू जी सजायाफ्ता है। पूरी इंडी अलायंस भ्रष्टाचार में लिप्त है। अब देश की जनता को तय करना है कि मोदी को मैंडेट देना है या इंडी अलायंस को देना है।
60 करोड़ लोग अपने आप को देश के लोकतंत्र से जुड़ा हुआ पाते हैं। आज ये 60 करोड़ लोग हमारे संविधान की सार्थकता को महसूस कर रहे हैं। 10 साल में इतना बड़ा परिवर्तन आया है। दलित, आदिवासी और पिछड़ा समाज उसको वोट बैंक के नाते एक कांग्रेस और इंडिया अलायंस वालों ने उपयोग तो बहुत किया, पहली बार उनको सम्मान और हिस्सेदारी देने का काम भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने। पहली बार, पहली बार ये देश का गौरव पूरी दुनिया ने महसूस किया। दुनिया में भारत के लोग कहीं पर भी जाते हैं, कहीं पर भी दुनिया में आप चले जाओ, पूछेंगे मोदी के भारत से आते हो ना। ये पहचान दुनिया में, विश्व में खड़ी करने का काम हमारे नेता नरेंद्र मोदी जी ने किया है। और मैं आज बताना चाहता हूं मित्रों आपको कि 140 करोड़ की जनता ने पहली बार महान भारत का स्वप्न देखने का साहस नरेंद्र मोदी जी ने दिया है। न केवल महान भारत का स्वप्न देने का साहस, उस स्वप्न को सिद्धि में परिवर्तित करने के लिए सामूहिक पुरुषार्थ करने का मन भी नरेंद्र मोदी ने बनाया है।
JP Nadda ने कहा कि अयोध्या का भव्य राम मंदिर बनाने का संकल्प ऐसे समय में पूरा हुआ जब प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में राष्ट्र विकसित भारत के संकल्प को पूरा करने में लगा हुआ है। भव्य राम मंदिर भारत की सांस्कृतिक चेतना का प्रतिबिंब बन गया है। उन्होंने कहा कि गुलामी की अतीत से प्रेरणा लेते हुए भारत खड़ा हो रहा है। पीएम मोदी के नेतृत्व में भारत की सांस्कृतिक विरासत को संवर्धित किया जा रहा है।
हमने वो भी समय देखा, मैं उस समय युवा मोर्चा का कार्यकर्ता होता था, जब 1989 में पालमपुर में अधिवेशन हुआ था, राष्ट्रीय कार्यकारिणी हुई थी हिमाचल में, हमारे प्रदेश में, और वहां पास हुआ था कि हम राम मंदिर के बनने के रास्ते को प्रशस्त करने के लिए प्रयास करेंगे। 1989। और उसके बाद हमने वर्षों नारे लगाए, वर्षों नारे लगाए, रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, हम कहे मंदिर वहीं बनाएंगे, ये नारे हमने लगाए। बीच में कुछ लोगों ने उपहास भी किया और कहा रामलला हम मंदिर वहीं बनाएंगे, तिथि नहीं बताएंगे, या तिथि कब बताएंगे। तो हमने कहा कि आपको तिथि भी बताएंगे और आप जरूर आएंगे। आप आए नहीं, ये आपके कर्म थे। लेकिन अब 22 तारीख को आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने 11 दिन का कठोर अनुष्ठान करने के बाद रामलला का प्राण प्रतिष्ठा का प्रतिष्ठान किया, वह भी हम सब लोगों ने देखा।
गृह मंत्री अमित शाह ने भी अधिवेशन में 56 मिनट की स्पीच दी। उन्होंने मोदी सरकार की 10 साल की उपलब्धि, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा, कांग्रेस परिवारवाद, भ्रष्टाचार, इंडिया अलायंस और 2024 लोकसभा चुनाव पर बात की। शाह ने कांग्रेस पर कहा, इन लोगों ने अपनी सरकार रहते जमीन से आसमान और समंदर तक घोटाले किए। और आखिर में पीएम मोदी के भाषण के साथ ही बीजेपी का राष्ट्रीय अधिवेशन पूरा हुआ।
पीएम मोदी और अमित शाह के तेवरों से साफ तौर पर पता चलता है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी के सामने कहीं से कहीं तक विपक्ष नजर ही नहीं आ रहा है। अब देखना होगा कि क्या विपक्ष के लिए कोई चमत्कार होगा। आपका क्या मानना है, कमेंट करके जरूर बताएं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए CAPITAL TV। नमस्कार।